तो दोस्तों, दौड़ तब तक जारी रहेगी जब तक मंजिल हासिल ना हो जाए। तो दोस्तों, आज हम आ चुके हैं bankhandi baba स्थान पे, जो कि Ballia से लगभग लगभग 40-45 किलोमीटर की दूरी पर है। ये सिकंदरपुर मार्ग होते हुए कठौरा गांव से लगभग लगभग दो किलोमीटर की दूरी पर बनाया गया है। यह स्थान बिल्कुल पावन और बहुत ही अनुकूलित स्थान बनाया गया है। यहाँ पर यहाँ पर माता वैष्णो देवी का भी स्थान दिया गया है। आपको मैं वीडियो में चलते चलते माता वैष्णो देवी का स्थान भी दिखाऊंगा। ये देखिए, यहाँ पर माता वैष्णो देवी का स्थान आपको देखने को मिलेगा। यहाँ जो कि सीढ़ियों के द्वारा आपको देखने को मिलेगा। बिल्कुल माता वैष्णो मंदिर का जो दृश्य है वही यहाँ पर बनाया गया है। और आगे चलते हैं, आगे चलते हुए आपको देखने को मिलेगा मंदिर का ये गेट है। ये जो गेट बनाया गया है बिल्कुल इतना अच्छी तरह से बनाया गया है कि आप यहाँ पे आएंगे और उसको करीब से देखेंगे तो आपका दिल बहुत ही खुश हो जाएगा। और आगे चलते हैं और आगे चलते हुए यहाँ पर आगे हमें मिलेगा हवन कुंड। हवन कुंड है, ये इतनी बड़ी बनाई गई है। और ये जो आप द्वार देख रहे हैं बिल्कुल ये मुख्य द्वार है मंदिर का। अब मंदिर के अंदर हम प्रवेश करें। मंदिर के अंदर ये देख रहे हैं आप दसों शिवलिंग बनाया गया है, जो कि ये शिवलिंग अभी ही यहाँ पर स्थापना दी गई है। और बिल्कुल मेरे को लग रहा है कि दो से तीन महीने के लगभग हुए होंगे यहाँ पे दसों शिवलिंग का स्थापना दी गई है। आप करीब से देखेंगे तो यहाँ का नज़ारा बहुत ही खूबसूरत बनाया गया है। यह मंदिर बहुत ही जगता माना गया है इस गांव में। यहाँ के लोगों से मैंने बात किया है, बात करने से मुझे मिला है, ये पता चला है कि यहाँ जो भी अपनी इच्छाओं को, मनोकामनाओं को पूरे दिल से यहाँ आता है, श्रद्धा से, भक्ति से, उसी की मनोकामना पूरी होती है। और यहाँ पे नंदी बाबा का स्थान बनाया गया है। देख सकते हैं यहाँ पे तरह-तरह के देवी देवताओं का स्थान दिया गया है और बिल्कुल एक अलग तरीके से यहाँ पर सभी देवी देवताओं की मूर्तों को सजाया गया है और बनाया गया है। ये ऊपर जो मंदिर के ऊपर बनाया गया है, इसे आप देख सकते हैं। यहाँ पर हर वो देवियों का स्थान दिया गया है। अलग-अलग नज़ारे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ये काल भैरव बाबा का स्थान यहाँ पर बनाया गया है। करीब से मैंने यहाँ पे दिखाया है आप लोगों को। ये हनुमान जी का स्थान बना हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिल्कुल नीचे जो है कि शेर, शेर का दृश्य दिखाते हुए हनुमान जी का स्थान दिखाया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पैर का जो पादवी होता है वो बनाया गया है। अब हम लोग दाएं साइड मंदिर पे आए हैं तो यहाँ शिव जी का, पार्वती जी का स्थान दिया गया है। मतलब वहाँ पे कई जगह स्थान बनी गई है। ये देखिए, आपको पूरी फुल नज़ारा मैं दिखा रहा हूँ, जो कि मंदिर का पूरा बिल्कुल सरयू नदी के एकदम बीचों बीच ये मंदिर बनाया गया है। आप जैसे ही नीचे उतरेंगे तो देखने को मिलेगा आपको सरयू नदी। अब मैं मंदिर के द्वार से नीचे आ रहा हूँ और नीचे आते हुए आपको नदी का दृश्य दिखा रहा हूँ। ये है सरयू नदी, बिल्कुल नीचे ही एकदम लगी हुई है। नीचे से मैं मंदिर को बिल्कुल ही अपने कैमरे में इसके स्कैन किया गया है और यहाँ पे देख सकते हैं एक अलग तरीके का दृश्य है। ये पीपल का पेड़ बनाया गया है, यहाँ पर स्थान दिया गया है ये वहाँ के सभी जो महापुरुष हैं उनके लिए। और यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल सटी हुई सरयू नदी बिल्कुल बह रही है। ये पीछे का स्थान देखिए, जो पीछे से आपको मंदिर दिखाई देगा, ये बिल्कुल इसी इतनी ऊंचाई पे बनी गई है। ये मैंने गेट की बात की थी, यही दरवाज़ा है जो यहाँ मंदिर को बिल्कुल निखारता है। इतनी खूबसूरती यहाँ पे बनाई गई है। और ये देखिए यहाँ पे लिखा गया है स्वामी ईश्वर दास ब्रह्मचारी के द्वारा ये <clears throat> जो है कि इसका उद्घाटन किया गया था। और आगे चलते हैं, इसकी पूरी जानकारी आपको वीडियो में देखते हुए मिलेगा। आप इसे ध्यान से पढ़िएगा तो आपको इस मंदिर की हर वो सूचना को जानकारी मिल सकती है। आगे चलते हैं और दिखाते हैं आपको कुछ अलग दृश्य देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको मंदिर का नज़ारा, जो मैं ये अंदर का नज़ारा है आपको मैं दिखा रहा हूँ सामने बिल्कुल आपको। और यहाँ पे मैं लगभग बैठकर इंतज़ार कर रहा था कि मंदिर हम लोग पहुँचे थे लेट, और जो कि ग्यारह से दो बजे तक ये मंदिर बंद रहता है, जो कि भोग लगता है।